Hello, welcome to Vipraminds channel. आज इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक और trick for division. Yes, this trick is for improper fractions. Improper fractions means जिसमें न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से ग्रेटर होता है। प्रॉपर फ्रैक्शंस के लिए ऑलरेडी मैंने एक ट्रिक डिस्कस किया हुआ है। वो ट्रिक का जो वीडियो है उसके कमेंट सेक्शन में मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए कि क्या सर हम ये ट्रिक इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। तो जैसे कि मैंने वीडियो में ही बताया हुआ है कि वो ट्रिक आप सिर्फ प्रॉपर फ्रैक्शंस के लिए अप्लाई करिए, इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस के लिए आपको एक्यूरेट आंसर्स नहीं आएंगे। तो आज जो मैं ट्रिक डिस्कस करने वाला हूँ ये ट्रिक आप इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यस, ये सारे ट्रिक्स से हमें जो आंसर्स आते हैं वो अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज आते हैं जिसमें हमें दो से तीन डेसिमल प्लेस तक एक्यूरेट आंसर्स आते हैं and that is more than enough. जो हमारे स्कूल लेवल एग्जामिनेशंस हो गए या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो गए उसमें अगर हमें दो से तीन डेसिमल प्लेस तक भी एक्यूरेट आंसर्स आ जाते हैं तो वो हमारे कैलकुलेशन के लिए that is more than enough. Okay, so अगर आपने जो प्रॉपर फ्रैक्शंस का जो ट्रिक है अगर आपने वो ट्रिक नहीं देखा है सो पहले आप वो ट्रिक देख लीजिए, क्योंकि उसमें जो भी कॉन्सेप्ट्स हमने यूज़ किए हुए हैं, जो भी स्टेप्स यूज़ किए, वो सारे स्टेप्स हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। सिर्फ एक ही स्टेप जो है वो यहाँ पर एक्स्ट्रा है जो हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस के लिए अप्लाई करेंगे। तो वो वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इवन आई बटन में भी दे दूंगा। सो पहले आप वो वीडियो देख लीजिए, अगर आपने नहीं देखा है तो ही आपको ये ट्रिक समझ में आएगा। Okay, so let's start with the session. अब जैसे कि एग्जाम्पल आपको division करना है the numbers like two four seven six divide by one one seven five. Okay, so ऐसे नंबर्स का अगर हम division ट्रेडिशनल मेथड से करने जाए तो कहीं ना कहीं हमें टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, because one one seven five का टेबल यूज़ करते करते हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पर जो हम ट्रिक डिस्कस करने वाले हैं, ये ट्रिक से आप ऐसे नंबर्स का division within ten to fifteen seconds में इजीली आप कर सकते हैं। ओके, सो सबसे पहला स्टेप जो यहाँ पर हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में यूज़ करेंगे, सो जैसे सिंपल जो हम division करते हैं, जैसे कि टू फोर सेवन सिक्स न्यूमरेटर में है एंड वन वन सेवन फाइव। तो अब अब क्या करोगे यहाँ पर वन वन सेवन फाइव से मैं क्या मल्टीप्लाई करूँ so that I get two four seven six या जस्ट उससे स्मॉलर वैल्यू। तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पर वन वन सेवन फाइव से अगर मैं थ्री मल्टीप्लाई करूँगा तो ऑब्वियस है वो थ्री थाउजेंड में आ जाएगा। तो इंटू टू करूँगा तो कितना आता है वन वन सेवन फाइव इंटू अगर मैं टू करता हूँ तो ये हो जाएगा टू थ्री फाइव ज़ीरो। कितना आ जाएगा टू थ्री फाइव ज़ीरो। यस, तो अब आपको क्या करना है, ये टू थ्री फाइव ज़ीरो जो है वो टू फोर सेवन सिक्स से टू टू फोर सेवन सिक्स में से सब्ट्रैक्ट कर देना है। हाँ तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा ये six two one one twenty six. तो मतलब अब रिमाइंडर कितना आ गया? वन ट्वेंटी सिक्स। अब इधर क्या किया हमने? इंटू टू किया। तो आप क्या करोगे यहाँ पर? टू लिख दोगे, उसके बाद आप पॉइंट पुट कर दोगे। अब देखो ये जो रिमाइंडर आएगा वो ऑब्वियस है कि ये वन वन सेवन फाइव से स्मॉलर ही आने वाला है, क्योंकि हमने वन वन सेवन फाइव से Divide किया है और हमने उसे जस्ट स्मॉलर वैल्यू या उसके इक्वल वैल्यू ही लेंगे। तो अब जो रिमाइंडर आएगा वो वन वन सेवन फाइव से स्मॉलर ही आने वाला है। तो अब ये वन टू सिक्स जो है उसको हम वन वन सेवन फाइव से Divide करेंगे। किससे? वन वन सेवन फाइव से। तो जैसे मैंने आपको बताया वन वन सेवन फाइव से वो रिमाइंडर छोटा ही होगा। तो अब ये जो फ्रैक्शन बन रहा है वो क्या है? Proper Fraction है, जिसमें डिनोमिनेटर बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है। ओके, तो अब यहाँ पर हम पूरा का पूरा जो स्टेप्स हम Proper फ्रैक्शंस के लिए अप्लाई करते थे वही हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो जैसे कि वहाँ पर हम क्या करते थे, ये डिनोमिनेटर को हम नियरेस्ट जो राउंड ऑफ वैल्यू है उसके पास लेके आएंगे, जैसे वन थाउजेंड, टू थाउजेंड ऐसे आसपास या वन हंड्रेड, टू हंड्रेड के आसपास। तो अब देखो वन वन सेवन फाइव में से अगर मैं वन सेवेंटी फाइव माइनस करता हूँ तो मुझे वन थाउजेंड आ जाएगा। तो इसका मतलब जो उसके इक्वल्स टू जो मैं फ्रैक्शन लिखता हूँ उसके डिनोमिनेटर में मैं वन सेवेंटी फाइव लिख देता हूँ, क्योंकि वो जब मैं ये दोनों फ्रैक्शंस के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो डिनोमिनेटर में one one seven five minus one seventy five हो जाएगा, तो मुझे डिनोमिनेटर में जो आएगा वो वन थाउजेंड आएगा। तो ये फ्रैक्शंस इक्वल कैसे लेते हैं, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, वो मैंने Proper फ्रैक्शंस का जो वीडियो बनाया उसमें आपको ये समझ में आ जाएगा। तो ओके, सो वन सेवन फाइव। तो अब जैसे कि अगर आप ध्यान दीजिए वन ट्वेंटी सिक्स और वन वन सेवन फाइव इनके बीच में जो रिलेशन है ऑलमोस्ट देखा जाए, अगर रफली देखें तो इन टेन टाइम्स का रिलेशन है, रफली की बात करो। देखो one two six into ten करेंगे तो वन टू सिक्स जीरो आता है, जो ऑलमोस्ट वन वन सेवन फाइव के बराबर ही है, हाँ रफली। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन सेवन फाइव अगर हम डिनोमिनेटर में लिख रहे हैं तो न्यूमरेटर में हम क्या लेंगे, अ, मतलब उसका अगर ये वन सेवन फाइव उसका टेन टाइम्स होगा, मतलब वो वैल्यू का, because ratio one is to ten का ऑलमोस्ट है, मैं रफली की बात कर रहा हूँ, तो वन इज टू टेन का तो मतलब ये टेन टाइम्स है, तो ऊपर वाला जो होगा वो वन टाइम होगा। तो वन सेवेंटी फाइव को अगर मैं टेन से Divide करता हूँ तो सेवनटीन पॉइंट फाइव आएगा। कितना आएगा? सेवनटीन पॉइंट फाइव। तो मैं न्यूमरेटर में क्या लिखूंगा, पॉइंट में नहीं लिखूंगा। तो अगेन मैंने आपको बताया कि ये ऑलमोस्ट टेन दिख रहा है, बट टेन के इक्वल है क्या? नहीं है। देखो अगर आप देखोगे नाइन टाइम्स, ऑलमोस्ट रफली नाइन टाइम्स बोल सकता हूँ मैं। तो मैंने टेन टाइम्स इसलिए लिया ताकि मुझे पहले तो वो Division इजीली हो जाए, one seventy five divide by ten, seventeen point five. अब आप उसको थोड़ा सा वैल्यू बढ़ा दो, नाइन टाइम्स अगर मैं बोलता हूँ तो सेवनटीन पॉइंट फाइव से मैं राउंड ऑफ लेके आऊँ तो नाइनटीन ले सकता हूँ। मैं कितना ले लूँगा, नाइनटीन। यस, थोड़ा सा वैल्यू मैं बढ़ा दूंगा बिकॉज वो नाइन है। अगर वन सेवेंटी फाइव divide बाय अगर आप नाइन करते हो तो वो नाइनटीन पॉइंट समथिंग आएगा। यस, तो ऑलमोस्ट नाइनटीन यहाँ पर मैं लिख दूंगा। अंडरस्टूड। तो अब क्या करूँगा मैं, ये दोनों फ्रैक्शंस को अगर मैं, अ, उसके न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को सब्ट्रैक्ट करूँगा तो one twenty six, uh, minus nineteen divide by one one seven five minus one seventy five, तो ये कितना आ जाएगा one zero seven divide by one zero seven. Sorry, ये थोड़ा सा यहाँ पर कट हो जा रहा है, एक मिनट मैं इसको शिफ्ट यहाँ कर देता हूँ थोड़ा सा। ओके, नाउ वन ज़ीरो, अ, सेवन यहाँ पर divide बाय वन थाउजेंड आ जाएगा। तो one zero seven divide by one thousand will be nothing but zero point one zero seven. हाँ, तीन नंबर्स का डेसिमल आ जाएगा। यस, तो अब ये आ गया, मतलब one twenty six divide by one one seven five करेंगे तो रफली हमें क्या आएगा, अ, ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो सेवन। तो अब ये टू पॉइंट के बाद हम क्या लिखेंगे, वन ज़ीरो सेवन। तो ये रफली हमें जो आंसर आएगा इसका दैट इज two point one zero seven. ये जो division है इसका जो रफली आंसर आएगा दो से तीन डेसिमल प्लेस तक हमें ये आ जाएगा two point one zero seven. Understood? Hope सबको समझ में आया। अगर नहीं समझ में आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इवन मैं एक एग्जाम्पल और लेता हूँ ताकि आपको ये स्टेप्स क्लियर हो जाए। तो जैसे मैंने आपको बताया, अ, फर्स्ट स्टेप ही अलग है और सारे स्टेप्स जो है वो तो हमने जो प्रॉपर फ्रैक्शन के लिए अप्लाई किए थे वही यूज़ कर रहे हैं। तो अब जैसे कि मैं एक एग्जाम्पल और ले लेता हूँ, जैसे कि आपको Divide करना है eight four seven six for example divide by, uh, two one zero seven for example. अब यहाँ पर अगेन सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, टू वन ज़ीरो सेवन से मैं क्या मल्टीप्लाई करूँ so that I get, uh, eight thousand four seventy six या उससे स्मॉलर। तो अगर आप देखिए टू थाउजेंड इंटू समथिंग फोर करेंगे तो उसके आसपास ही वैल्यू आएगा, बिकॉज फाइव करेंगे तो, अ, टेन थाउजेंड हो जाएगा। तो इंटू फोर करते हैं हम, तो इंटू फोर करेंगे तो ये twenty eight two, अ, फोर एट, तो, अ, एट फोर टू एट आ गया। तो that is just smaller than this. Yes, तो इंटू फोर कर रहे हैं। यस, तो इसका मतलब हम यहाँ पर लिखेंगे फोर पॉइंट। अब रिमाइंडर क्या होगा, अ, एट फोर सेवन सिक्स में से eight four to eight minus कर देते, तो minus, uh, seventy six minus twenty eight that is forty eight आ जाएगा। कितना आ जाएगा, फोर्टी एट। तो रिमाइंडर जो आ रहा है वो फोर्टी एट आ रहा है। अब आप क्या करोगे, ये फोर्टी एट को किससे Divide करोगे, टू वन ज़ीरो सेवन से। अब ये रिमाइंडर को, अ, क्या करोगे, Divide करोगे by two one zero seven. Yes, तो अब ये क्या हो गया, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। ये क्या हो गया, इम्प्रॉपर। अब हम क्या करेंगे, इसको टू वन ज़ीरो सेवन को टू थाउजेंड के पास, तो इसको वन ज़ीरो सेवन से हम माइनस करेंगे, तो दूसरे वाले फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर में वन ज़ीरो सेवन लेंगे हम। तो अब देखो इन दोनों के बीच में अगर हम रिलेशन देखते हैं, इन दोनों के बीच में अगर हम रिलेशन देखेंगे तो कितने का रिलेशन, ये फोर्टी एट और ये टू थाउजेंड, मतलब अगर देखा जाए तो फिफ्टी टाइम्स, Almost 50 times, because 40 into 50 करते हैं तो दैट इज़ 2000 के आसपास आता है, तो ऑलमोस्ट 50 टाइम्स का ही बात कर सकते हैं। तो 107, तो 107 ये अगर ये 50 टाइम्स है तो इसका 1 टाइम क्या होगा, सो, मतलब इसको Divide बाय 50 कर दो ऑलमोस्ट, तो ये भी 100 के आसपास मैं मान लेता हूँ इसको 100 के आसपास, तो 50 सॉरी 100 Divide बाय 50 करूँगा तो मुझे इधर 2 आ जाएगा, कितना आ जाएगा 2, अंडरस्टूड। तो अब जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पर आ, आपको क्या करना है, 107 इसमें से माइनस करेंगे, तो अब इन दोनों का रिलेशन ऑलमोस्ट वन इज टू फिफ्टी का रिलेशन है, तो अगर मैं यहाँ 107 से सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर किससे करूँगा, 2 से करूँगा, बिकॉज दोनों का रिलेशन वन, वन इज टू फिफ्टी का ऑलमोस्ट होना चाहिए। यस, तो जैसे मैंने आपको बताया ये ऑलमोस्ट 50 है, 50 से रफली ले रहे हैं हम, तो यहाँ पर मैंने two by one zero seven लिया। तो अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 48 minus two divide by two one zero seven minus one zero seven, तो ये आ जाएगा 46, ये आ जाएगा, एक मिनट अगेन थोड़ा सा कट आउट हो रहा है यहाँ पर, यस, सो ये आ जाएगा 46 Divide बाय 2000। यस, अब यहाँ पर 2 into one thousand and two into twenty three, so ये आ जाएगा 23 Divide बाय 1000, दैट इज 0.023, कितना आ जाएगा 0.023। तो इसका मतलब ये 4 पॉइंट के बाद यहाँ पर आप क्या लिखोगे 023, अंडरस्टूड। ये पॉइंट के बाद यहाँ जो वैल्यू आता है वो आप यहाँ लिख लेंगे, तो इसका आंसर जो आएगा वो 4.023 के आसपास आएगा। हाँ, मतलब ये ऑलमोस्ट 2 टू 3 डेसिमल प्लेस तक आपके ये आंसर जो है वो एक्यूरेट है, अंडरस्टूड। सो अप्रॉक्सीमेट इतना आएगा। सो होप यू हैव अंडरस्टूड। तो सबसे पहला स्टेप आपको ये करना है, जैसे आपको ये देखना है कि ये दोनों के बीच में पहला तो आप इससे क्या मल्टीप्लाई करें so that you will get to nearest this two value, this value that is 8476 या जो भी वैल्यू होगा, तो आप पहले वो नंबर यहाँ लिख दीजिएंगे। तो उसका जो रिमाइंडर आएगा वो ऑब्वियस है कि वो डिनोमिनेटर से, ये जो डिनोमिनेटर उससे छोटा ही आएगा। तो उसका जो फ्रैक्शन बनेगा वो जो रिमाइंडर है उसको आपको टू से, टू वन जीरो सेवन जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल हमने लिया, तो वहाँ पर आपका क्या होगा, जो रिमाइंडर होगा वो डिनोमिनेटर से आप छोटा ही आएगा। तो अब जो फ्रैक्शन बनेगा वो सॉरी Proper Fraction बनेगा, और Proper Fraction का ऑलरेडी हमने ट्रिक डिस्कस किया हुआ है, तो वो ट्रिक अप्लाई करके हमें आंसर मिल जाएगा। सो, इसका आंसर जो आएगा वो 4.023 के अप्रॉक्सीमेट ये वैल्यू होगा। So you can check this division in your calculator also. So hope you have understood. अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा so please like this video and please share among your friends. And अगर आपको कोई भी स्टेप में कुछ भी डाउट है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड जैसे मैंने आपको बताया इसमें जैसे uh, जो Proper Fractions का पार्ट है वो मैंने बहुत फास्ट किया क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसको डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है फॉर Proper Fractions के लिए, तो वो वीडियो आप देख लीजिएगा तो आपको वहाँ समझ में आ जाएगा। उसके बाद आप ये ट्रिक देख लीजिए। So still you have any doubt उसके बाद भी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Okay, so we'll meet in the next session. Till then take care, bye bye.